हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल इस्टटी आर्ट फ्रेंड्स सा डिस्कस करने वाली हूं इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रंथ की बारे में अगर आप चैनल पर न्यू है इन फ्यूचर जब भी आप वीडियो देख रहे होंगे आप विजट कीजिएगा माई इंपॉर्टेंट नोड्स इस नेम से प्लेलिस्ट है प्लेलिस्ट विजट कीजिएगा आपको ए टू जर सारे वीडियो सिक्वेंस से मिल जाने वाले हैं लैक वैदिक काल कंप्लीट हो चुका है लास्ट क्लास में आज ग्रंथ के बारे में डिसक समरांगर सुत्रधार कंप्लीट हो चुके थे आज की क्लास में मोश्ट इंपॉर्टेंट ग्रंथ जैसे शिंगार शत्कम नीती शत्कम इसके लेखक है भर्थरी रसमंजरी बस्वाली शैली में चित्रित हुआ तब भानुदत है लेखक कावेदश दसकुमाचरित्र दंड लेकी है रतनावली नागानंद प्रिय दर्शिका हर्ष वर्थन हर्ष चरित और कादमबरी बाळभट का ग्रंथ है वासवदत्त वासवदत्तम सुबन्दू का ग्रंथ है प्रतिभा नारकम सुपन अपन वास्वदत्त महाकवी भास का ग्रंथ है निक्ष ग्रंथ है सौन्दरानंद अश्वघोस प्रबंधकोश राजशेकर सूरी अप्राजिता प्रिष्चा भुवन देव कथा सरिसागर स्वमेश्वर कस्मीर से बिलॉग करते हैं विरहत संधिता विरहत संधिता तो वारम यह का है विरहत कथा मंजरी यारवीश अताबदी की छेमेश्वर किये सो मेश्वर और छेमेश्वर कश्मीर से बिलौग करते हैं नेक्ष्ट है विरहत कथा गुडाय की युक्ति कलपश रूप राजा भोज की है और राजा भोज की और कौन सी ग्रंत है तो संबरांगर में इस्थान अंतराल को भूमिबंधन कहा गया था इस गरunnत में अंतराल इसपेश को भूमिबंधन कहा गया था राजा भोच का गरंद है सुक्ते कलप सुरूप और सम्रांगर सुत्राधार नेक्स्ट है तिलक मंझरी एसधनपाल सो आज की क्लास में आल्मोस्ट वैदी के एज के महत्वड ग्रंत कम्प्लीट होगे नेक्स क्लास में मैं डिस्कस करूँगी जोगी मारा की गुफा के बारे में जोगी मारा केव के बारे में इन फ्यूचर जब भी आप वीडियोस देख रहे होंगे प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट कीज़े आपको पूरे सिक्वेंस से वीडियोस मिल जाने वाले है प्लेलिस्ट का नेम होगा माई इंपॉर्टिन नोट्स ओके फर्स्ट चैप्टर था प्री हिस्टोरी के प्रागती हासिक काल सेकेंड चैप्टर इंद्स वाले सिविलाइज़ेशन सिंदुहाटी सब्वेता थर्ड चैप्टर में मैंने डिसकस किया वैदिक एज वैदिक काल के बारे में और फोर चैप्टर होने वाला है यहां से गुफा की शुरुवात हो जाती है पहला गुफा जोगी माना की गुफा वीडियो कैसे लगी फीडबेक जरूर दीजेगा थैंक्स पॉर वाचिंग बेश्विसेश पॉर एक्जाम